लाइट की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। पिछले लेक्चर में आपने देखा, समझा और पढ़ा किस तरह से मौर्यत्तर काल के बाद चीज़ें अस्तित्व में आई। पिछले लेक्चर में टेन क्वेश्चन दिए थे फॉर प्रैक्टिस, तो उसका उत्तर जानते हैं। और वीडियो देखने से पहले आपसे वही गुजारिश, वीडियो को लास्ट तक देखें, कंसेप्ट को समझें, कॉपी पेन उठाइए, लिखिए, समझिए, रिवीजन कीजिए। यही एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने का तरीका होता है। जब आप चीज़ों को बार-बार पढ़ेंगे, समझेंगे, जानेंगे तो एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बहुत ही करीब पहुंचेंगे और एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाएगा। और जब आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई होगा तो आपको इतनी खुशी होगी, है ना, जो आप खुद महसूस करिए। और जिस दिन क्वालिफाई होगा, ये तो दावे के साथ कह सकता हूँ कि उस दिन खुशी के आंसू आएंगे और रात भर नींद भी नहीं आएगी। टेंशन की वजह से नहीं, अभी आप टेंशन की वजह से, है ना, पढ़ने की चिंता की वजह से, लेकिन उस दिन आप जब सफलता मिलेगी तो खुशी के आंसू की वजह से रात भर सो नहीं पाएंगे, इतनी अपार खुशी मिलेगी। तो फिर वही कहेंगे, तो ये जो स्टेप्स हैं इनको फॉलो करते रहिए, वीडियो को देखिए, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, डिसलाइक जो भी हो उसको करते रहिए, शेयर करते रहिए, समझिए। तो अपने टॉपिक पे आते हैं, ठीक है। इंडिका का लेखक कौन था बता देंगे आप लोग, है ना, मेगस्थनीज, सेल्यूकस ने इसको भेजा था चंद्रगुप्त मौर्य के समय। सम्राट अशोक के राजा देशों का सबसे पहले विकूटन किसने किया? एक होता है एन्क्रिप्शन और उसका जस्ट डिक्रिप्शन, तो ये किसने किया? तो बता दिया गया था कि जो अशोक के शिलालेख थे उनको सबसे पहले खोजा किसने? टिफेंथलर ने, और पढ़ा किसने? प्रिंसेप ने। तो ये क्या पूछ रहा है? ये पढ़ने की बात कर रहा है, तो प्रिंसेप। ये आप सभी लोग जो भी पिछले लेक्चर्स उसमें पढ़ चुके हैं, और अगर आपको डिटेल में पढ़ना हो तो आप पिछले लेक्चर देख ही लीजिए।
ये किसने कहा था कि जब राजा दरबार में बैठा हो तो उसे प्रजा से बाहर प्रतीक्षा नहीं करवाना चाहिए? तो ये तो पिछले लेक्चर में बता दिया था कि ये आप लोग अगर एक्सपेक्ट करेंगे तो बता देंगे कौन हो सकता है। तो इस समय भारत का मैकियावेली, चाणक्य, कौटिल्य यही थे, तो इन्होंने यही कहा था। और अर्थशास्त्र में इस तरह के सिद्धांतों का जिक्र है। अर्थशास्त्र राजनीतिक विषय पर एक पुस्तक है, नाम जरूर उसका अर्थशास्त्र रखा गया है, लेकिन है वो पॉलिटिकल व्यू पे। सप्तांग सिद्धांत के अनुसार राजा का सातवां अंग कौन सा है? जब मैं मौर्य काल पढ़ा रहा था तो उसमें जो राज, राजनीतिक व्यवस्था बताया था तो उसमें बता, बताया गया था कि जो राज्य के सब सिद्धांत हैं, जिसमें सिर यानी राजा, आंखें, अमात, इस तरह का कंसेप्ट बताया था। जन, जनपद, कोष, खजाना, दंड, पुरस्कार, इस तरह की चीज़ें बताई थी और सातवां अंग भी बताया था। और अगर सातवां अंग ही एग्जाम में आया है मैक्सिमम बार, तो इसको आप ऐसे भी याद रखिए कि अगर है ना, तो उसमें मित्र बताया था, मित्र सातवां अंग है, तो आप इसको ऐसे समझिए कि कोई राजा खड़ा है तो उसके कान भरेगा तभी तो चीज़ें, कोई कान भर रहा है, ये इस इस तरह का नोमेनिक्स बना लीजिए तो आप समझ जाएंगे। नेक्स्ट है, अशोक के किस अभिलेख में दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख है और कलिंग युद्ध का वर्णन किस अभिलेख में है? ये दोनों एक ही चीजें हैं और वो कौन सा अभिलेख है? थर्टीन, तेरहवा। नेक्स्ट है, अशोक के समकालीन मिस्र का शासक कौन था? तो टॉलमी फिलाडेल्फस, ये बता दिया गया है। अशोक बिंदुसार के समकालीन सीरिया का शासक, तो ये, ये भी बताया था, एंटियोकस। नेक्स्ट, सन्निधाता मौर्य काल में कौन था? तो जो राजकीय कोष का प्रधानमंत्री था, प्रधान था, उसको बोलते थे। नेक्स्ट है, तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ हुई? कहाँ हुई, किसके समय हुई, अध्यक्ष कौन था? इस तरह के एग्जाम में ये बौद्ध संगीति से क्वेश्चंस आते हैं। तो थर्ड के बारे में अगर जानेंगे तो ये किसके समय हुई? अशोक पहला। कहाँ हुई? तो इस समय मगध की राजधानी कहाँ थी? पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र में हुई। कौन अध्यक्ष था? मोगलीपुत्र तिष्य था क्या, या वसुमित्र था, या महाकश्यप था?
इन तीनों में कंफ्यूजन होता है, तो इसको भी आप जानते रहिए और वीडियो को देखते रहिए और बताइए कि इनमें से कौन था। तो अब मेन जो टॉपिक है उस पर आते हैं, और जो टॉपिक है वो मौर्योत्तर काल के बाद किस तरह से विदेशी आक्रांताओं ने भारत पर आक्रमण किया उसके बारे में बताएँगे। तो ये जो सातवाहन वंश के बारे में बता दिया था, लास्ट टॉपिक यही चल रहा था कि किस तरह से इन्होंने जो ब्राह्मण हैं उनको भूमि दान देने की प्रथा शुरू की, इसको अग्रहार करते कहते थे और उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए भारत में विदेशियों का आक्रमण। तो भारत के पश्चिमोत्तर भाग, अगर जब हम भारत के मैप को समझेंगे, जानेंगे, तो ये जो मैक्सिमम यहाँ इसी पोर्शन से ही आक्रमण हुए, चाहे वो यूनानियों का हो, अरबों का हो, या अभी बाद में मध्यकालीन भारत में भी आप देखेंगे मोहम्मद गौरी, महमूद गजनवी, इस तरह से जो भी आक्रमण हुए इसी रीजन से। सिकंदर का आक्रमण भी इसी तरह से हुआ था, वो बात अलग है कि वो वापस लौट गया था उस समय। ये, ये सब चीज़ें आप पढ़ चुके हैं। तो भारत के पश्चिमोत्तर भाग में मौर्यों के स्थान पर जो भी राजवंश है उस समय मध्य एशिया से आकर इन अनेक राजवंशों ने अपनी सत्ता स्थापित की। इस समय कोई केंद्रीकृत सत्ता भारत में अस्तित्व नहीं थी मौर्य काल के बाद। तो जब कोई शक्तिशाली केंद्रीय सत्ता अस्तित्व में नहीं थी तो कई लोगों को आने का मौका मिला, क्योंकि सभी जो भी राजा थे आपस में ही लड़ते भिड़ते रहते थे। उसकी वजह से जो भी विदेशी आक्रांताएं हैं, शक्तियां हैं, उनको भारत में आने का मौका मिल गया। देखिए इस समय मौर्योत्तर के बाद या मौर्योत्तर के समय क्या हुआ, किस तरह से समझिए। तो भारत में सबसे पहले आक्रमण उन यूनानियों ने किया जो हिंद यवन कहे जाते थे, और हम लोगों को इन्हीं के बारे में पढ़ना है, क्योंकि हिंद यवन जो इस शक्तियां थीं, इन्होंने भारत को, तत्कालीन भारत को उस समय कई चीज़ें बताईं, कई योगदान किया, चाहे वो कला के क्षेत्र में हो, चाहे अर्थ के क्षेत्र में हो, अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में हो। इस तरह से इन्होंने कई चीज़ें इस तरह से भारतीयों को दी।
जब ये लोग आए, समय चल रहा था ईसा पूर्व की दूसरी शताब्दी का आरंभ हो रहा था, तो इन्होंने पश्चिमी भारत के एक विशाल भूभाग पर कब्जा कर लिया और आते चले आए। देखिए किस तरह से सबसे पहले आए हैं महाराज डेमेट्रियस, और ये डेमेट्रियस है, इस तरह से पढ़ेंगे इसको आप, ठीक, डेमेट्रियस। अब देखिए, भारतीय सीमा में सर्वप्रथम प्रवेश करने का से इन्हीं को है, किसको? डेमेट्रियस, यही आए। तो एक तरह से पहले राजा भी बोले जा सकते हैं। किसके? ये जो हम पढ़ रहे हैं ये हिंद यवन, हिंद यवन राजा पढ़ रहे हैं, तो इसमें ये लोग पहले आए। क्या किया इन्होंने? साकल को राजधानी बनाया। साकल कहाँ है? जो सियालकोट वाला रीजन है उसको साकल कहा जाता है, उस समय कहा जाता था। तो ये रीजन हो गया सियालकोट। सियालकोट कहाँ है? पाकिस्तान वाले रीजन में। इन्होंने क्या किया? यूनानी और खरोष्टी दोनों लिपियों वाले सिक्के चलाए, ठीक है। अब देखिए इसके बाद क्या हुआ। डेमेट्रियस के बाद यूक्रेटाइड्स ने भारत के कुछ हिस्सों को जीतकर तक्षशिला को राजधानी बनाया। तो ये समझ लीजिए कि डेमेट्रियस के बाद, डेमेट्रियस के बाद यूक्रेटाइड्स, इसको सा भी पढ़ सकते हो, जा भी पढ़ सकते हैं, ठीक, ने भारत के कुछ हिस्सों को जीतकर इसने क्या किया? सियालकोट। तो डेमेट्रियस ने जो राजधानी बनाई वो बनाई साकल, और इसने तक्षशिला। तो इस तरह से साकल और तक्षशिला फेमस होते गए, इस समय भी रहेंगे। देखिए जरा, इस, इसके बाद जो राजा बना वो है मिनांडर, और इसी से एग्जाम में आता है। ये चीजें नहीं आती, लेकिन ये जो मिनांडर राजा हुआ है इससे एग्जाम में एग्जामिनर को भी इससे बहुत कुछ एक्सपेक्टेशन हुआ है, इसलिए इससे आते हैं। देखिए क्यों रहा इतिहास के रिस्पेक्ट में जो राजा सब जैसे लड़ाई करेगा, मारकाट करेगा, तो ये चीजें एग्जाम में नहीं आती कि फलाना राजा कब ये युद्ध लड़ा, फलाने राजा के मामा का क्या नाम था, फूफा का क्या नाम था, कब वो है ना, कितने बजे पैदा हुआ, तो कुछ ऐसे फैक्ट नहीं आते हैं। इतिहास के रिस्पेक्ट में इस तरह के फैक्ट्स आते हैं जिनका सांस्कृतिक, कल्चरल, राजनीतिक कुछ इस तरह का इंपॉर्टेंस हो, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। तो क्या मिनांडर के साथ ऐसा कुछ हुआ? जी हाँ, उस समय बौद्ध धर्म फेमस था। इन्होंने किसी से, नागसेन एक बौद्ध भिक्षु था, उससे कुछ प्रश्न किए, उसके उत्तर मिले। बौद्ध साहित्य में इस तरह से मिलिंद पन्हो में लिख दिया गया, इस तरह से फेमस हो गया। तो अब ये समझिए कि कोई भारतीय राज भूमि पर कोई विदेशी राजा आ रहा है, बौद्ध धर्म की शिक्षा दीक्षा ले रहा है, और यहीं पे उन सांस्कृतिक जो भी सांस्कृतिक हो, राजनीतिक हो, कुछ चेंजेस करने के बाद भारतीय संस्कृति को एक्सेप्ट भी कर रहा है। तो इस एग्जाम में इस तरह की चीजें मैक्सिमम आती हैं। देखिए, सबसे अधिक विख्यात हिंदवन राजा मिलिंद, सन को मत याद रखिए। तो इसे भारतीय ग्रंथों में बोलते हैं मिलिंद, और वैसे नाम है मिनांडर। और जब ज्योग्राफी में आप पढ़ेंगे तो जो नदियां मैदानी क्षेत्रों में आती हैं वो इस तरह से जो आकृति बनाती हैं उसको क्या बोलते हैं, है ना। <clears throat> ये भी ये ज्योग्राफी के रिस्पेक्ट में आप जानते रहिए, क्योंकि ज्योग्राफी में आपने पढ़ा होगा कि जो नदियां हैं और जब मैदानी क्षेत्रों में पर्वत से उतर के आती हैं तो तीव्र मोड़ बनाती हैं, इसको क्या कहते हैं ये भी जानिए। क्या उसको मिनांडर तो नहीं कहते हैं, है ना। तो इसको ये आपके लिए टास्क है, समझिए। तो मिनांडर ने क्या किया, राजधानी सियालकोट बनाई और इसने बौद्ध भिक्षु नागसेन या नागार्जुन से बौद्ध की दीक्षा ली। मिलिंद और नागसेन के संवाद, संवाद जो भी हैं प्रश्न, इनको मिलिंद पन्हों में संकलित किया गया। मिलिंद और नागसेन के बीच जो भी वार्तालाप हुआ वो इसमें संकलित है। मिनांडर के सिक्कों पर धर्म चक्र अंकित मिलता है और ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण एग्जाम में ये कई बार आता है कि सोने के सिक्के सर्वप्रथम किसने चलाए। तो राजा के रिस्पेक्ट में वह पहला शासक था जिसने सोने के सिक्के चलवाए, और वो कौन था? मिलिंद, भारतीय रिस्पेक्ट में, और वैसे है वो मिनांडर।
अब एग्जाम में आ गया कि सबसे पहले सोने के सिक्के किसने चलवाए, तो ये जो मिलिंद है या मिनांटर है, हिंद यवन शासक है। तो हिंद यवन या हिंद यूनानी, तो यूनानी शासक हो गए। इन्होंने पहले सोने के सिक्के चलवाए और वैसे नाम तो मिनांटर। अब मैं आप लोगों को एक टास्क देना चाहता हूं कि मिनांडर से जो या हिंद यूनानी जो शासक हैं, इससे पहले सोने के सिक्के तो नहीं चलते थे, ठीक है, तो क्या उस पर तिथि भी अंकित होती थी जो इससे पहले सिक्के चलते थे? तो आपका उत्तर होना चाहिए नहीं। उस समय जो सिक्के होते थे उनको बोलते थे आहत, है ना, मौर्य काल में और इससे पहले जो भी सिक्के मिले हैं वो आहत सिक्के हैं या पंच मार्क्ड कॉइन, ये बता दिया है। और जो अब जो लोग पिछले लेक्चर अच्छे से सुन रहे होंगे, रिवाइज कर रहे होंगे, वो अच्छे से उन्हें याद भी होगा। आहत सिक्के बनाने के लिए जैसे कोई एक ए सीट ले ली और इसको टुकड़ों में इस तरह से काट दिया और इस ये जो कट गया इस पर ठप्पा मार दिया, हो गया। इस तरह के कॉइन्स बनते थे और ये बता भी बताया जा चुका है। देखिए, एक श्रीमान जी थे यूके टाइट्स, और ये अभी बताया है कि ये जो डेमेट्रियस के बाद आए, तो इस, इनके संबंध में एक फैक्ट है इसी समय, सबसे प्रतापी शासक एंटियालकीट्स। तो जो एंटियालकीट्स है वो यूके टाइड्स जो राजा थे उसी के बाद आए थे। तो इन्होंने क्या किया, हेलियोडोरस को शुंग शासक भा, भागभद्र के दरबार में भेजा। और ये जो बताया गया था इनके सम, इनके समय, और इनको याद रख लीजिए कि बेसनगर एक जगह है, बेसनगर जो जगह है वो विदिशा में है। ये जगह है विदिशा और भोपाल के पास है विदिशा। यहीं पर है गरुड़ स्तंभ, और जो किससे संबंधित है, भागवत धर्म से।
तो जो बेसनगर विदिशा का गरुड़ स्तंभ है वो इसी से रिलेट है। एंटियालकीट्स ने हेलियोडोरस को शुंग शासक भागभद्र के दरबार में भेजा और वहाँ पर उसने बेसनगर विदिशा का जो गरुड़ स्तंभ है उसको बनवाया। तो शासक कौन था? एंटियालकीट्स, ये वैसे बताया जा चुका है। और बनवाया किसने था? हेलियोडोरस ने। और जो गरुड़ स्तंभ था ये भागवत धर्म से रिलेटेड था। अब इसका महत्व इसलिए नहीं हो जाता है, ठीक है बनवाए, कई लोगों ने भी बनवाए, लेकिन ये देखिए कि एक विदेशी या हिंद यवन राजा, यूनानी राजा इस तरह की चीज़ों को फॉलो करवा रहा है, मतलब इस तरह की चीज़ों का निर्माण करवा रहा है, कल्चरल रिस्पेक्ट। तो उस समय भागवत धर्म फेमस था। अभी मिलिंद पन्हो देखा, बौद्ध धर्म, ये भागवत धर्म, तो इस तरह से जो भी भारतीय राजा आ रहे हैं वो इंडियन कल्चर को फॉलो कर रहे हैं, इसलिए इन चीज़ों का महत्व और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो एंटियालकीट्स, हेलियोडोरस, इनको आप जानते रहिए। और देखिए जो हिंद यूनानी शासकों का महत्व है, इन्होंने क्या-क्या दिया, तो इनको आप जानिए। हिंद यूनानी शासकों ने भारत के पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत में यूनान की कला चलाई, जिसे हेलेनिस्टिक आर्ट कहते हैं। यह कला विशुद्ध यूनानी नहीं थी, क्योंकि जब भारत में है तो भारत का भले ही 0.01% महत्व या उसका इफेक्ट तो होगा उस पर। तो भारत में गांधार कला इसका उत्तम उदाहरण है। मुद्राओं पर राजा का नाम, चित्र, तिथि अंकित करने का प्रचलन शुरू हुआ किस समय? हिंद यवन। अभी बता दिया था कि इससे पहले जो भी सिक्के होते थे वो आहत सिक्के कहलाते थे, पंचमार्क कॉइन कहलाते थे। इस लेकिन हिंद यवन राजाओं के आते ही राजा का नाम, उस पर किसी का चित्र और तिथि ये अंकित होने लगे।
जैसे अगर अभी आप कॉइन्स देखें तो उस पर सन लिखा रहता है और कुछ गेहूँ की कुछ बालियाँ वगैरह, जैसे एक दो रुपये के कॉइन्स देखेंगे तो इस तरह की चीज़ें रहती हैं। तो मतलब जो सन वाली जो तिथि वाला कंसेप्ट है, ये वाला ये वाला चालू हुआ और कोई इंसिडेंट घटना है, जब आप गुप्त काल में देखेंगे तो शेर को मारते हुए, अश्वमेध यज्ञ करते हुए, वीणा बजाते हुए, इस तरह के चित्र, मयूर, रजत, इस तरह की मुद्राएँ भी मिलेंगी और इस तरह के सिक्कों पर चित्र भी मिलेंगे। तो इस तरह हिंद यूनानी शासकों ने जो भी अर्थव्यवस्था हो या सांस्कृतिक हो, इन चीज़ों को प्रभावित किया। देखिए, शक के बाद, सॉरी, जो शक आए वो हिंद यूनानी राजाओं के बाद आए। इनकी पाँच शाखाएँ थीं। अफगानिस्तान में, पंजाब में तक्षशिला, मथुरा, नासिक एवं उज्जैन। तो शक जो सीथियन लोग आए, ये पाँच शाखाओं में बट गए और इस तरह से इनकी शाखाएँ। अब देखिए, ये मध्य एशिया के निवासी थे और चरागाह की खोज में आए थे। जैसे खानाबदोश लोग होते हैं इस तरह से। तो पश्चिमी क्षत्रपों में छहरात, नासिक, नासिक का नहपान, क्योंकि देखिए नासिक एक इनकी ब्रांच थी, शाखा थी, वहां नहपान था। तो इसको आप नासिक ना आ गया और यहाँ का राजा नहपान, ये भी याद रहेंगे। तो नासिक और नहपान, इसको थोड़ा याद रख लीजिए, ज़्यादा फैक्ट के चक्कर में मत पड़िए, मैं भी ज़्यादा फैक्ट नहीं बताऊंगा, लेकिन इसका थोड़ा सा महत्व है, इसलिए आपको इसको याद रखना पड़ेगा। बा कादमर्क, कादरमर्क वंश का यानी उज्जैन, ये कादरमर्क वंश जो है ये उज्जैन में था। और अभी ये बताया भी कि शक की जो एक ब्रांच थी वो उज्जैन में थी और यहाँ था रुद्रदामन। और रुद्रदामन को जानते रहिए, शक में जो शक शासकों में जो सबसे ज़्यादा शक करता है, मतलब ये तो चलो ऐसे बता रहा हूँ, ठीक, शक शासकों में आपको रुद्रदामन को जानना है। अब देखिए, इससे पहले ही बताया था मिनांडर को क्यों जाना, उसका भी कल्चरल एस्पेक्ट है, और रुद्रदामन को क्यों जानना होगा, इसका भी कुछ इसी तरह का महत्व है। ये समझिए कि इसी तरह इसने भी कुछ भारतीयों के लिए किया होगा, चाहे वो सांस्कृतिक क्षेत्र में हो या राजनीतिक क्षेत्र में हो या आर्थिक क्षेत्र में हो। तो इसी तरह से रुद्रदामन ने भी किया।
तो शक शासकों में हमें रुद्रदामन को जानना पड़ेगा। अब देखिए एक महत्वपूर्ण फैक्ट है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, एग्जाम में आता भी है। 58 ईसा पूर्व, इस सन को आपको याद करना पड़ेगा। और जब ये 58 और जब कुषाण वंश, तो ये जो 58 है इस समय एक संवत चालू हुआ जिसको बोलते हैं विक्रम संवत। और जब कुषाण वंश का शासक जो कनिष्क था उसने भी शक संवत चलाया था। तो इन दोनों को रिलेट करना होगा। तो अभी 58 को 58 बीसी बिफोर क्राइस्ट, इसको जान लीजिए, केवल सन याद रख लीजिए। तो उज्जैन में एक राजा हुए जिनका नाम था विक्रमादित्य। उसने शकों को बाहर खदेड़ने में सफलता प्राप्त की, इसलिए उसके उपलक्ष्य में 57 ईस्वी में विक्रम संवत चलाया गया। तो इस फैक्ट को आपको याद रखना पड़ेगा, क्योंकि अभी शक संवत भी बताया जाएगा तो उससे रिलेट करवाऊंगा। तो इसको केवल आप इतना जान लीजिए कि जो एक विक्रमादित्य थे, इस तरह से कई विक्रमादित्य राजा मिलेंगे आपको जब आप और भारतीय इतिहास को पढ़ेंगे, अभी बताया जाएगा। एक चंद्रगुप्त विक्रमादित्य थे, तो इस तरह से कई लोगों ने विक्रमादित्य उस समय शौर्य और प्रतिष्ठा की उपाधि बन गया था उस समय। ठीक, तो इन्होंने उज्जैन में ये थे, 57 बीसी में विक्रम संवत चलाया। तब से विक्रमादित्य की उपाधि प्रतिष्ठा एवं सत्ता का प्रतीक बन गई। ठीक है, भारतीय इतिहास में विक्रमादित्य की संख्या 14 तक है। इनमें गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य सबसे अधिक विख्यात हुआ है। और, और जानिए, पश्चिम में शक लगभग 4 शताब्दियों तक शासन करते रहे। गुजरात में चल रहे समुद्री व्यापार से यह शाखा काफी लाभान्वित हुई। नहपान है ना, नासिक का भी जिक्र मिलता है, जो गौतमी पुत्र सातकर्णी से पराजित हुआ। इसको आप सातवाहन वंश में पढ़ चुके हैं कि जो नहपान शक शासक था इसको गौतमी पुत्र सातकर्णी ने पराजित किया। और शक शासकों में सबसे अधिक शक्तिशाली या सबसे अधिक प्रसिद्ध हुआ है रुद्रदामन।
और रुद्रदामन को जब अशोक के समय बताया था और चंद्रगुप्त द्वितीय, सॉरी चंद्रगुप्त मौर्य के समय भी बताया था कि किस तरह से इन और रुद्रदामन, अशोक और चंद्रगुप्त मौर्य, इन तीनों का संबंध सुदर्शन झील सौराष्ट्र से है। आप समझिए, देखिए सौराष्ट्र और सौराष्ट्र का जो उस समय गवर्नर था सुविशाख था, और जब मैं Maurya vansh पढ़ा रहा था तो उस समय इस फैक्ट को तीनों को एक साथ रिलेट करके बता भी दिया था। तो उस लेक्चर का अगर आपने उस लेक्चर को पढ़ा नहीं है तो उसको एक बार पढ़ लीजिए। तो सौराष्ट्र का जो गवर्नर था उस समय सुविशाख, उसने सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार कराया। देखिए, इसने रुद्रदामन ने भारत में विदेशी होते हुए संस्कृत में एक अभिलेख लिखवाया जिसे जूनागढ़ का अभिलेख कहते हैं। तो इस प्रकार रुद्रदामन ने जो सुदर्शन झील थी उसका जीर्णोद्धार करवाया। हो सकता है गाद वगैरह कुछ भर गई हो कम, तो उसको गहरा करवाया होगा। इस प्रकार रुद्रदामन ने ये बहुत ही अच्छा कार्य किया। ये जो देखा जाए तो पानी की दृष्टि से बहुत अच्छा है इस समय। तो ये लोग इतना जानते थे पानी का महत्व। और जो भी अगर भारतीय रिस्पेक्ट में देखें तो नदी, पर्वत, इस तरह भारतीय राज्यों की ये सीमाएँ होती थी। और अगर आपने इनको अपने कब्जे में ले लिया या इनको पुनर्जीवित करा दिया तो ये अत्यंत लोकोपकारी कार्य होता था। इस तरह की ये चीज़ें होती रही। और जानिए, तो ये जो भी जूनागढ़ अभिलेख है काव्य शैली में है। भारत में जो शक राजा थे अपने आप को क्षत्रप कहते थे। तो रुद्रदामन को जानिए किस प्रकार इन्होंने जूनागढ़ अभिलेख लिखवाया, सुदर्शन झील से किस प्रकार रिलेट रहे, ये चीजें थी। इसके बाद आए पल्लव। ये इनको पल्लव नहीं बल्कि पहलव समझिए, पहलव। नहीं तो अभी दक्षिण भारत में आप पल्लव पढ़ेंगे तो कंफ्यूज हो जाएँगे। तो इस इनको पल्लव नहीं पहलव पढ़ना पड़ेगा, या परथियन पढ़ लीजिए, सबसे सही रहेगा। इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है, केवल एक लाइन की चीज़ है।
कि सबसे प्रसिद्ध परथियन शासक गोंदोफर्निस था। कहा जाता है कि उसने शासनकाल में, उसके शासनकाल में एक सेंट थॉमस ईसाई धर्म का प्रचारक आया। हो गया, इतना सा ही महत्व है। अब आपके दिमाग में हो रहा है कि इस तरह का क्वेश्चन आ रहा हो कि इनका तो कुछ महत्व नहीं है, तो यही समझ लीजिए कि उस समय जो भी भारतीय ग्रंथ हैं, जितना उन्होंने लिखा उतना जो इतिहासकार हैं उन्होंने बता दिया। सबसे महत्वपूर्ण और आखिरी कुषाण, सबसे पहले हिंदे बनाए, फिर शक, फिर पहलव और फिर कुषाण। सबसे लास्ट में आए और इन्होंने मध्य एशिया तक, पूरे मध्य एशिया को अपने कब्जे में ले लिया। देखिए, परथियनों के बाद कुषाण आए। इनको यूची या तोखरी कहते थे। यूची नामक एक कबीला था और कुषाण जो थे इसी कुल से थे। ये लोग उत्तरी मध्य एशिया के हरित मैदानों से आए, चीन के पड़ोस में रहते थे। इन्होंने बैक्ट्रिया, उत्तरी अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया, शकों को वहां से भगा दिया और कुषाणों ने शकों, यूनानियों और परथियनों को हराकर अपनी राजनीतिक सत्ता स्थापित की। इसमें जो शासक हुए, कनिष्क तो सबसे ज़्यादा फेमस है, लेकिन उससे पहले भी कुछ हुए। उन्होंने क्या किए, एग्जाम में कई बार आ जाता है, तो इसको भी जान जानिए, है ना, सन मत रखिए, याद रखिए। ठीक, कुषाण राजवंश की स्थापना कुजुल कडफिसिस, तीन हैं जिनको आपको याद रखना है, कुजुल कडफिसिस, फिर बिम कडफिसिस। तो कुजुल और बिम कडफाइसिस को जो बिम्बार है इसको बाद में आना है, ऐसे याद रख लीजिए। पहले आएगा कुजुल कडफिसिस, फिर बिम कडफाइसिस और लास्ट में रहेगा कनिष्क। बस तीन राजाओं को आपको इसमें याद रखना है। अब देखिए कुजुल कडफिसिस ने क्या किया, इसने रोमन सिक्कों की नकल करके तांबे के सिक्के चलवाए। तो एग्जाम में आ जाता है कभी कभार कि कुषाण राजवंश में सबसे पहले तांबे के सिक्के किसने चलवाए, तो वो हो गया कुजुल कडफिसिस। इसका उत्तराधिकारी हुआ बिम कडफिसिस। इसको कुषाण वंश का वास्तविक संस्थापक कहे जाते हैं। और वैसे सबसे प्रतापशाल, प्रतापी या सबसे विशाल तो कनिष्क ही रहेगा, सर्वाधिक शक्तिशाली था।
अब देखिए बिम कडफिसेस ने क्या किया कि सिक्कों पर एक और यूनानी लिपि और दूसरी ओर खरोष्टी लिपि उत्कीर्ण की। और सबसे पहले जो सोने के सिक्के चलवाए वो इसी ने, है ना, विदेशियों के रिस्पेक्ट में नहीं बल्कि कुषाण वंश के रिस्पेक्ट में, क्योंकि तांबे के सिक्के कुजुल कडफिसेस और सोने के सिक्के बिम कडफिसेस। और चीज जानिए, और अभी सबसे पहले बता दिया था कि अगर कोई राजा, कोई शासक, विदेशी शासक कल्चरल रिस्पेक्ट में कुछ करेगा तो उसका महत्व बढ़ जाएगा, क्योंकि लड़ाइयाँ याद नहीं रखनी है। यदि कोई शासक कल्चरल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक इन क्षेत्र में अगर कुछ करेगा तो उसको आपको उसके महत्व को याद रखना पड़ेगा। अब देखिए इसने क्या किया, तो जो बिम कडफिसेस था उसने सोने के सिक्के चलवाए और इन सिक्कों पर शिव भक्त के रूप में उसने उल्लेख करवाया और महेश्वर की उपाधि धारण की। देखिए शिव भक्त के रूप में उल्लेख है, इसलिए इसका महत्व बढ़ जाएगा और उसको याद रखना पड़ेगा, एग्जाम में आता भी है। ठीक, तो इसको जानते रहिए। इसके बाद आया बिम कडफिसेस के बाद आया कनिष्क। तो इस वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था कनिष्क। कनिष्क की पहली, इसने दो राजधानी बनवाई कनिष्क ने। पहली राजधानी पुरुषपुर पेशावर और दूसरी राजधानी थी मथुरा। जब ये नक्शे में आप जानेंगे तो पाकिस्तान वाले रीजन में पेशावर और उत्तर प्रदेश में मथुरा जगह, यहाँ पर दूसरी राजधानी बना ली। कनिष्क ने 78 ईस्वी में शक संवत चलवाया। 78 इसको याद रख लीजिए, और वहां विक्रम संवत था 57, इन दोनों को जोड़िए, ऐड कीजिए तो कितना होगा 135, इतना अंतर रहेगा। तो कनिष्क ने 78 ईस्वी में जो शक संवत चलवाया, अगर हम भारतीय कैलेंडर को देखें तो उसमें जो नौ वर्ष प्रारंभ होता है वो चैत्र महीने में होता है।
और स्टार्ट कब से होता है? 22 या 21 मार्च। तो अगर भारतीय रिस्पेक्ट में भारतीय महीनों को देखें तो उसको बोलते हैं चैत्र। और वैसे कैलेंडर होता है जनवरी से चालू, लेकिन भारतीय रिस्पेक्ट में होगा ए। तो ये कौन सा संवत है? ये शक संवत है। एग्जाम में यही पूछ लिया जाता है, ये कई बार देखा गया कि यही पूछ लेगा शक संवत, है ना, पहला मंथ कौन सा होगा, ये 22 मार्च को या 21 मार्च को चालू होता है। अभी 57 और 78 को जो ऐड करवाया, ये 78 एडी है और 57 बीसी है, तो ये गैप हो गया, क्योंकि ये अगर रिस्पेक्ट में देखें तो ये बिफोर क्राइस्ट ईसा मसीह के सत्तावन साल पहले और ए 78 बाद में, तो इन दोनों को ऐड करना पड़ेगा तभी इतना अंतराल है दोनों में, तो 135। इसको याद रखिए। एग्जाम में कई बार जो रीजनिंग वाले क्वेश्चन है वो इसी से बना दिया जाता है कि यदि अभी 2000 चल रहा है तो इसको आप विक्रम संवत में कन्वर्ट कीजिए, तो आप क्या करेंगे, 57 ऐड कर देंगे, और अगर शक संवत पूछेगा तो 78 माइनस कर देंगे। इस तरह से आप याद कर लेंगे, इन दोनों का एडिशन 135 होगा। और देखिए और क्या किया इसमें, रोमन सम्राट की भांति कनिष्क ने केसर या सीजर की उपाधि धारण की और कुंडलवन कश्मीर में बौद्ध धर्म का एक सम्मेलन आयोजित किया जिसे चतुर्थ बौद्ध संगीति कहते हैं। एक कुंडलवन को आप जानते रहिए, जब बौद्ध धर्म बताया था उसी समय चारों बौद्ध संगीति के बारे में आपको बता दिया गया था। फिर भी अगर याद नहीं है तो आप जो पिछले लेक्चर्स हैं उनको रिवाइज कर सकते हैं, और अगर आपने कॉपी किताब पर कहीं नोट किया है लेक्चर को तो आप उसको भी, उससे भी रिवीजन कर सकते हैं। तो इस तरह कनिष्क का जो भी इम्पोर्टेंस था उसको बता दिया गया है, और जो नेक्स्ट लेक्चर होगा इसमें और बताया जाएगा। तो क्या जिस प्रकार कनिष्क ने चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन करवाया और इस समय जो अध्यक्ष थे वो वसुमित्र थे, ये आप जानते भी हैं और पिछले लेक्चर में आपको बता दिया है। तो इस समय वसुमित्र थे।
और जो चीज़ें हैं, तो जिस प्रकार अर्थव्यवस्था के रिस्पेक्ट में इन्होंने रेशम मार्ग, सिल्क रूट, इस तरह की चीज़ों को फॉलो किया, सोने के सिक्के, सर्वाधिक शुद्ध सोने के सिक्के चलवाए, किस तरह से चलवाए, क्या इन्हें व्यापार में बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ और किस प्रकार इनका विनाश हो गया, इन चीज़ों के बारे में जानने के लिए आपको नेक्स्ट लेक्चर सुनना होगा। तो किस प्रकार रेशम मार्ग का निर्माण होगा और किस प्रकार इसके बाद गुप्त सम्राट भी अस्तित्व में आएंगे जब इनके बाद, कनिष्क कुषाण वंश के बाद, तो किस तरह से उनका आविर्भाव होगा, ये सब जानने के लिए नेक्स्ट लेक्चर देखिए। और इस लेक्चर को यहीं पर ख़त्म करते हैं और आगे की कहानी को नेक्स्ट लेक्चर में बताया जाएगा। और आपने जो लेक्चर सुना इसके लिए धन्यवाद, और नोट करते रहिए। उम्मीद है आपको ये लेक्चर आपके एग्ज़ाम में बहुत ही सहायक सिद्ध होगा। Thank you.